हेलो दोस्तों, मैं उमाशंकर आपको अपना channel tricky by US Gupta में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं झारखंड से रिलेटेड बहुत ही बड़ा अपडेट लेकर आया हूं। खासकर मैट्रिक से ऊपर पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए यह बहुत ही खुशखबरी है, क्योंकि उन लोग का e-klayan scholarship 2022 और 23 का भरने का डेट जारी कर दिया गया है। इसीलिए आप वीडियो पर बने रहिएगा और हो सके तो मेरे चैनल को शेयर तथा सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ e-klayan scholarship के बारे में, इसीलिए आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आज मैं आप लोगों को वीडियो में, में e-klayan से रिलेटेड बहुत ही बड़ा अपडेट देने वाला हूं कि किस तरह से आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और आपको इसे भरने के लिए कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होगी, वो सब बारे में हम विस्तार से बताने वाले हूं। इसीलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। जैसा कि यहाँ देख रहे हैं, e-klayan झारखंड scholarship अर्थात झारखंड सरकार की तरफ से e-klayan scholarship का वेबसाइट को, पोर्टल को जारी कर दिया गया है। उसके तहत आप इसमें अप्लाई कर स्कॉलरशिप ले सकते हैं। इसके अंतर्गत मैट्रिक से ऊपर वाले क्लास के सभी विद्यार्थियों को झारखंड सरकार की तरफ से स्कॉलरशिप दिया जाएगा। यहाँ देखिए जो बताया गया है 2023 22 और 23 के e-klayan एक ऑनलाइन छात्रवृत्ति पोर्टल है जो झारखंड सरकार के कल्याण विभाग द्वारा छात्रों की उसकी शिक्षा को आगे बढ़ावा के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए शुरू किया गया है। e-klayan पोर्टल झारखंड में पढ़ने वाले छात्रों को विभिन्न प्रकार की छात्रवृत्ति योजनाएं प्रदान करती है, जिसमें प्री मैट्रिक, प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों के साथ साथ पोस्ट मैट्रिक, उच्च स्तरीय माध्यमिक, स्नातक, स्नातकोत्तर और व्यावसायिक पाठ्यक्रम में अध्ययनरत वाले छात्रों को भी शामिल किया गया है। अर्थात 1 से लेकर 10 तक के को प्रीमियम मैट्रिक की तरह मैट्रिक की योजनाओं के तरफ से उन्हें छात्रवृत्ति दिया जाता है, जबकि पोस्ट मैट्रिक अर्थात उच्च स्तरीय मैट्रिक के बाद ग्यारहवीं, बारहवीं, बीए, एमए के साथ साथ व्यावसायिक पाठ्यक्रम जैसे बीएड, आईटीआई इत्यादि में उन्हें कार्यरत अर्थात अध्ययनरत छात्रों को स्कॉलरशिप के रूप में पैसा दिया जाता है। इसके साथ यहाँ पर बताया, बता रहा है कि छात्र नीचे दिए गए लिंक के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अर्थात आपको मैं एक लिंक अपने अपने वेबसाइट पर डाल दूंगा, अर्थात मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हम एक लिंक दे दूंगा, उसके माध्यम से आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, आवेदन ऑनलाइन कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ देख रहे हैं स्कॉलरशिप नेम अर्थात e-klayan झारखंड पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप 2022 और 23 है। इसके अंतर्गत ऑर्गेनाइज है। यह झारखंड गवर्नमेंट वेलफेयर डिपार्टमेंटल से ऑर्गेनाइज है। इसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए पोस्ट मैट्रिक अर्थात मैट्रिक पास वाले विद्यार्थी इसको अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन प्रोसेस अर्थात ऑनलाइन रहेगा, आपको इस फॉर्म को ऑनलाइन फिलअप करना होगा, ऑनलाइन आपको कराना होगा। इसमें online application online apply starting अर्थात 21 फरवरी से स्टार्ट हो गया है, आज ही से स्टार्ट हो गया है। इसका लास्ट डेट ऑनलाइन अप्लाई का लास्ट डेट यहाँ पर जो देख रहे हैं, लास्ट डेट 6 मार्च 2023 तक है, इसलिए मैंने यहाँ पर 5 मार्च तक लिख दिया हूँ ताकि आप एक दिन एक्स्ट्रा लेकर चले। इस फॉर्म को भरने के लिए कौन-कौन सी एबिलिटी चाहिए, यहाँ पर लिखा हुआ है e-klayan झारखंड पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए प्राप्त होने के लिए छात्रों को निम्नलिखित मापदंड को पूरा करना होगा। यहाँ पर जो मापदंड दिया हुआ है उसी के अंतर्गत आपको देखना होगा। इसमें लिखा हो गया झारखंड राज्य निवासी या स्थानीय निवासी ही इस छात्रवृत्ति के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद पॉइंट नंबर टू है, यह छात्रवृत्ति योजना केवल अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ओबीसी गरीबी श्रेणियों के लिए लागू है। इसके साथ यहाँ बता रहा है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए अधिकतम अधिकतम पारिवारिक आय अढ़ाई लाख होनी चाहिए। इसके साथ ही ओबीसी श्रेणी के लिए अधिकतम पारिवारिक आय अढ़ाई लाख होनी चाहिए। इस छात्रवृत्ति योजना का लाभ दसवीं से ऊपर किसी भी दसवीं से ऊपर किसी भी शाखाएं एवं किसी भी वर्ग में पढ़ने वाले विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। इस नियमावली के तहत राज्य के बाहर के विश्वविद्यालय एवं संस्थाओं से सामान्य स्नातक कोर्स जैसे बीए, बीएससी, बीकॉम सहित डिग्री, डिप्लोमा और अन्य कोर्स कर रहे विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति नहीं मिलेगी। अर्थात वे दूसरे विश्वविद्यालय से करते हैं, बाहर रहकर पढ़ाई करते हैं तो उनको स्कॉलरशिप नहीं दिया जाएगा।
इसके साथ ही यहाँ पर जो देख रहे हैं आपको इसे भरने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स इम्पोर्टेंट है, अर्थात आवश्यक कागजात की आवश्यकता होती है, इसके बारे में भी आपको मैं यहाँ बता दे रहा हूँ। सबसे पहले आपको मैट्रिक मार्कशीट होना चाहिए, इसके बाद जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए और आय प्रमाण पत्र होना चाहिए। आय प्रमाण पत्र आपका फिलहाल का होना चाहिए जिसकी वैलिडिटी छः महीना होती है। अगर आपके पास नहीं है तो अभी भी आप बनवा सकते हैं। जाति आपका कोई भी चल सकता है। मैट्रिक का मार्कशीट रहेगा। इसके साथ ही यहाँ जो देख रहे हैं the validity of income certificate should be from first September 2022, अर्थात 2022 फर्स्ट सितंबर से रहेगा तो भी आपका चल सकता है। इसके बाद चौथा पॉइंट यहाँ कह रहा है निवास प्रमाण पत्र ऑनलाइन होना चाहिए, अर्थात जो भी आपका निवास प्रमाण पत्र होगा वह ऑनलाइन होना चाहिए। इसके बाद आपको स्कूल या कॉलेज से बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो स्कूल के मास्टर के द्वारा दिया जाता है आपको बोनाफाइड भी होना चाहिए। अगर नहीं है तो आप अपने कॉलेज से बोनाफाइड बनवा सकते हैं। इसके बाद आपको आधार कार्ड की आवश्यकता होगी, आधार कार्ड होना चाहिए। इसके साथ ही आपको बैंक पासबुक होना चाहिए। इसके साथ ही पिछले साल का मार्कशीट, जैसे आप अगर मैट्रिक ग्यारहवीं में है तो मैट्रिक का, अर्थात आपको एक साल पीछे वाले मार्कशीट की आवश्यकता होगी। इसके साथ एक रंगीन फोटोग्राफ होगा, अर्थात एक आपको पासपोर्ट साइज फोटो की आवश्यकता होगी। इसके बाद आपको एडमिशन नंबर होगा, अर्थात आपको जब एडमिशन कराए होंगे उसका रोल नंबर की भी आवश्यकता होगी। इसके साथ एडमिशन डेट, जब आप एडमिशन अगले क्लास में लिए होंगे उसका आपको डेट की भी आवश्यकता होगी। इसके साथ ही हम लोग देखते हैं फैमिली इनकम, आर्थिक पारिवारिक आय किसको कितना आय की आवश्यकता होगी, अर्थात कितना आय की इसमें मांग की गई है। e-klayan पोस्टल मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए पारिवारिक आय सीमा झारखंड सरकार द्वारा निर्धारित की गई जाती है और छात्र की श्रेणी के आधार पर भिन्न हो सकती है, जो निम्नलिखित है। यहाँ पर देखिए कास्ट दे दिया है और यहाँ पर इनकम के बारे में भी बता दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए पहला बताया है अनुसूचित जाति जिसे एससी कहते हैं उनके लिए अढ़ाई लाख की आय चलेगी, जबकि अनुसूचित जनजाति एसटी के लिए अढ़ाई लाख की राशि की बना सकते हैं। इसके बाद पिछली जाति ओबीसी के लिए भी अढ़ाई लाख की आवश्यकता होगी, अर्थात अढ़ाई लाख का इनकम सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं।
इस तरह से आप बना सकते हैं। तो I hope यह वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे। और हाँ, इसका मैंने फॉर्म को ऑनलाइन करने का एक वीडियो लेकर आऊँगा। अगर आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं तो कर लीजिएगा। अगर आपको कोई दिक्कत हो रहा होगा तो मैंने बहुत ही जल्दी आपके लिए एक ऑनलाइन वीडियो अर्थात किस तरह से आप स्कॉलरशिप को अप्लाई करेंगे और किस तरह से आप उसको देख सकते हैं इत्यादि के बारे में मैं बताने अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।